स्टार्ट करते क्लास को। सुनिए, हमारा जो अंतिम क्लास था उसमें हम पुर्तगाल को चालू किए थे। अरे क्या चालू किए? पुर्तगाल। इसके बारे में पूरे कहानी को हम समझे थे। इसमें हम एक आधार बनाए आपके सामने कि हमको क्या-क्या पढ़ना है। सबसे पहला टॉपिक हम कंप्लीट कर लिए, पुर्तगाल को भारत में किस तरीके से क्यों आए, इसका क्या था कारण। उसके बाद हम पिछले क्लास में आपको क्या एक सामान्य परिचय बता रहे थे और किनके बारे में, वास्को डी गामा के बारे में बता रहे थे। किनके बारे में? चलिए एक बार पांच मिनट और समय देते हैं, एक बार और सुनिए, पांच मिनट में पूरा रिवाइज कर देते हैं, ठीक है। चलिए, जितना कहानी पिछले बार बताएं वो कहानी को पांच मिनट में सुनना है, एकदम ध्यान से। बात करेंगे यूरोपीय कंपनी में सबसे पहले आने वाले भारत पुर्तगाली थे, जो चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में भारत आए और उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में भारत से बाहर गए। वैसा यूरोपीय कंपनी जो सबसे पहले भारत आए वो भी पुर्तगाली थे। वैसा यूरोपीय कंपनी जो सबसे बाद में गए वो भी कौन थे? पुर्तगाली थे। वहीं बात करेंगे पुर्तगाली के बारे में तो वहां के राजा का नाम था जॉन द्वितीय। क्या नाम था? जॉन द्वितीय। जॉन द्वितीय के कार्यकाल में दो बहुत बड़ा घटना घटा। एक बड़ा घटना यह घटा कि वहां के एक बार्थोलोमियो डियाज, क्या नाम है? बार्थोलोमियो डियाज, जो एक पुर्तगाल का प्रसिद्ध नाविक था, वो अपने जहाज के साथ कुछ लोगों के साथ निकला और आपको बताए थे कुछ इस तरीके से, कुछ ये मार्ग होते हुए कहां पे पहुंचा? अफ्रीका का दक्षिण तट पे पहुंचा। उसका नाम उन्होंने रखा केप ऑफ स्ट्रोम। क्या रखा? केप ऑफ स्ट्रोम, तूफानी अंतरीप रखा। जब ये वापस गया राजा राजा जॉन द्वितीय के पास, तो राजा जॉन द्वितीय के पास जब जाता है तो कहता है कि उसका एक अलग सा नाम रख के आओ। बाद में यह नाम क्या रखा? केप ऑफ गुड होप। क्या नाम रखा? केप ऑफ गुड होप नाम रखा। और वहां पे एक सिंबल भी बना के ले आया, जो कौन सा सिंबल? क्रॉस। ये सब कौन किया है? बार्थोलोमियो डियाज। कौन? इसी समय एक और घटना घटा, वो घटा ये कि क्रिस्टोफर कोलंबस, जो कहा जाता है स्पेन का नाविक था, कहीं कहीं इटली का भी मिलता है, वो अपने जहाज को लेके भारत की यात्रा की खोज करने के लिए ही निकला, लेकिन वो अपने जहाज के सहारे वो इंडिया ना आके पश्चिम देशों के तरफ चला गया और उसका नाम पश्चिम इंडीज रखा, यानी वेस्ट इंडीज रखा। और इस तरह अमेरिका की खोज कौन कर दिया? Christopher Columbus. Christopher Columbus.
ठीक है, क्रिस्टोफर कौन किया? कोलंबस। फिर इसी समय एक और घटना घटा कि राजा जॉन द्वितीय का कार्यकाल खत्म हो गया था। उसके बाद राजा कौन आया? मैनुअल प्रथम। कौन आया? मैनुअल प्रथम के कार्यकाल में पुर्तगाल का एक बहुत प्रसिद्ध नाविक जिसका नाम क्या था? वास्को डिगामा। क्या नाम है? ये वास्को डिगामा अपने जहाज के साथ और 170 नाविक, चार जहाज, एक का नाम साओ गैब्रियल, एक का नाम साओ राफेल, एक का नाम साओ बैरियो और एक का नाम अज्ञात मिलता है। ये चार जहाज के साथ कौन आ रहा था, कौन निकला वहां से? Vasco da Gama. Vasco da Gama कब निकला? 8 जुलाई चौदह सौ संतानवे को। और फिर अफ्रीका कब पहुंचा है? नवंबर चौदह सौ संतानवे को। केप ऑफ गुड होप कब पहुंचा? नवंबर चौदह सौ संतानवे को। लिस्बन से रवाना कब हुआ? 8 जुलाई उन्नीस सौ संतानवे। केप ऑफ गुड होप कब पहुंचा? नवंबर चौदह सौ संतानवे। फिर ये आपको याद रखना है कि मार्च के आसपास चौदह सौ अंठानवे में मलिंदी पहुंचा। कहां पहुंचा? जहां पे इसकी मुलाकात एक गुजराती व्यापारी या अरबी व्यापारी जो कौन थे? अब्दुल इब्न मजीदी, जो एक बहुत बड़े बहुत बड़े मानचित्र विशेषज्ञ थे, बहुत बड़े व्यापारी थे और बहुत बड़े उस समय के लेखक भी थे। कौन? अब्दुल मजीदी। फिर इन्होंने मार्च के महीने में मुलाकात किया, बोला ठीक है अगले महीने हम लोग निकलते हैं, क्योंकि मानसून की पवनें भारत की तरफ अप्रैल के बाद शुरू हो जाती है, तो अप्रैल में जाना अधिक उचित होगा। बोला ठीक बात है, क्योंकि ये अरबी थे, इनको बहुत अच्छा नॉलेज था, इसलिए इन्होंने जहाज के सहारे अप्रैल में निकला और 20 मई चौदह सौ अंठानवे को कप कडाबू, उस समय का नाम क्या था? कप कडाबू, बंदरगाह का नाम कप कडाबू बंदरगाह। कौन पहुंचे? Vasco da Gama. और ये जो पूरा आप मानचित्र देख पा रहे हैं, ये वास्को डिगामा का चौदह सौ संतानवे से निन्यानवे तक आने और जाने तक का पूरा मैप है। ठीक है, फिर बात करेंगे वास्को डिगामा कालीकट पहुंचा। समझ रहे हैं ना ये कौन है, किस ड्रेस में है? उर्फी जावेद के ड्रेस में है कौन? Vasco da Gama. भाई साहब देख के मन प्रसन्न किसको हो गया? जेमोरिन। गिफ्ट उफ्ट भी दिया किसको? जेमोरिन। कौन खुश हो गया? जेमोरिन। लेकिन अरबी व्यापारी ने विरोध किया, हाँ या ना? बिल्कुल विरोध किया, भयंकर विरोध हुआ किसका? Vasco da Gama. लेकिन किसी तरीके से चारों जहाज पे मसाला लिया, मसाला ही मसाला हो गया। किसके जहाज पे?
अरे किसका जहाज, कितना जहाज? सिर्फ मसाला ही मसाला। फिर कप कडाबू बंदरगाह, जिसको, जिसको आज कप्पर कहते हैं, क्या कहते हैं? कालीकट में वहां से निकला और अगस्त महीने में निकल गया बकलोलवा। कब निकला? निकलना चाहिए था अगस्त में, क्यों? क्योंकि हवा अपोजिट था, इसलिए इसका जहाज जाए रुक जाए, जाए रुक जाए। इधर से जाने में कितना दिन लगा? 30, उधर से आने में 130। उसके बाद फिर तो वापस चला गया कहां पे? लिस्बन। लेकिन दो जहाज किस सागर में डूब गया? अरब सागर। कितना जहाज लेके आया? गया कितना? इधर आइए, इधर आइए। बोला ले, यही बोले हैं, हाँ? बोला कि गया दो, लाया चार, ठीक, दो को डूब गया अरब सागर में, तब भी कितना का प्रॉफिट? 60 गुना कमाया कौन? पूरा चर्चा का विषय बन गया कि नहीं? किसका चर्चा का विषय? ये बात को लिख दें और लिखे, मेरा सहयोग कीजिएगा लिखने में, पीछे से बोलना है सबको क्या क्या, ठीक है, पूछेंगे जो जो बोलिएगा। स्टार्ट कर दें। <coughs> क्या बोले, क्या बोले? अपने से आप लिख लीजिएगा। अगर ऐसा हो गया ना तब तो मजा ही आ जाएगा हमको। बस 5 मिनट में 10 मिनट समय दीजिए, लिख लेंगे, उसके बाद कहानी आगे। इतना अगर अपने मन से लिख लीजिएगा तब तो हमको तो मजा आ जाएगा इतिहास पढ़ाने। हमको क्या है, तब तो बोर्ड ऐसे रखेंगे और हाथ में ऐसे रखेंगे, पढ़ा देंगे। लिखना जरूरी है ताकि आपको लिखने से सुनने, फिर अभी लिखेंगे फिर सुनिएगा, दिमाग में कंट्रोल बनेगा, फिर घर पे जाके फिर और लिखिएगा, अच्छा रहेगा। लेकिन इतना तो मेहनत इतिहास में इससे ज्यादा मेहनत नहीं हो सकता है, ठीक है। चलिए आप देखिए, हम तो बता दिए थे कारण के बारे में। अरे हाँ या ना, अरे हाँ ना, बोलते रहिएगा, नहीं तो हम फिर बता रहे हैं दूसरा रफ्तार चलेगा मेरा क्लास का। फिर सामान्य परिचय में हम लिखने जा रहे हैं। कौन सा परिचय? सामान्य परिचय में ही हम लोग वास्को डिगामा को ही लिखेंगे। किसको लिखने वाले हैं? दोनों पॉइंट हम वास्को डिगामा, भाई साहब वास्को डिगामा जो है ना, भारत में आके पूरा एक इतिहास ही रचा। चलिए पहला पॉइंट, पहला पॉइंट हम क्या लिखेंगे इसमें कि कई कारणों से यूरोप से कौन निकला अब? वास्को डिगामा। और कैसे कैसे क्या हुआ कहानी बताते हैं। वास्को डिगामा से पहले भी निकला बार्थोलोम्यो डियाज, उसके बारे में भी लिखना है पहले, उसके बाद वास्को डिगामा। बात करेंगे 14वीं शताब्दी में, कब का बात है? 14वीं। बोलते रहना है, कौन सा सेंचुरी?
फोर्टीन सेंचुरी, चौदहवीं शताब्दी में पुर्तगाल का शासक, कहां का शासक? पुर्तगाल का शासक कौन थे बताइए तो? अरे कौन थे? जॉन द्वितीय थे, जॉन द्वितीय। इसका कार्यकाल कब से कब तक है? 1481 से लेकर बताइएगा पंचानवे, इक्यासी से चौदह सौ पंचानवे, चौदह सौ इक्यासी से चौदह सौ, अरे 95 होगा ना। तो चौदहवीं शताब्दी में पुर्तगाल का शासन, पुर्तगाल का शासक जॉन द्वितीय था। कौन था भाई साहब? क्या बोले? हाँ पंद्रहवीं होगा, ठीक है कोई बात नहीं। पंद्रहवीं शताब्दी में पुर्तगाल का शासक कौन था? जॉन द्वितीय था, ठीक है। और इनके कार्यकाल में क्या-क्या होता है सुनिएगा, सुनिएगा। इसने, किसने, अरे किसने? जॉन द्वितीय ने, जॉन द्वितीय ने, बात करेंगे 1487 ईस्वी को बार्थोलोमियो डियाज को, किसको भाई साहब? बार्थोलोमियो, बार्थोलोमियो डियाज को, डियाज को। अभी हम कहानी बताए थे ना इसके बारे में, अरे किनके बारे में? बार्थोलोमियो डियाज का कहानी आपको यहां पे बताया हुआ, देखिएगा एक मिनट। ये आपका रहा बार्थोलोमियो डियाज। कौन रहा आपका? ये कब निकलता है? अगस्त 1400, अरे अगस्त, अगस्त 1487 ईस्वी। ये पॉइंट को हम लिख रहे हैं, एक मिनट रुक जाइए तो। 1487 जॉन द्वितीय ने अगस्त, एक मिनट, अगस्त 1487 को, क्या बात कर रहे हैं, हमसे ही बात कर लीजिए थोड़ा। अगस्त 1487 ईस्वी को बार्थोलो, बार्थोलोमियो डियाज को पुर्तगाल की राजधानी, कहां की राजधानी? पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन से, लिस्बन से भारत की खोज के लिए समुद्री मार्ग से, समुद्री मार्ग से, समुद्री मार्ग की, सॉरी एक मिनट, लिस्बन से समुद्री मार्ग की, समुद्री, भारत की समुद्री मार्ग की खोज के लिए लिस्बन से भारत की, भारत की या पूर्वी देशों की, दोनों लिख सकते हैं, भारत की या पूर्वी देशों की समुद्री मार्ग की खोज के लिए, खोज के लिए रवाना किया। ठीक है, तो याद रखना बार्थोलोम्यो डियाज को पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन से भारत की नवीन समुद्री मार्ग की खोज के लिए, नवीन समुद्री मार्ग की खोज के लिए क्या किया? रवाना। ये रवाना करने वाले कौन थे? अरे कौन थे? कौन व्यक्ति थे? ये पुर्तगाल का नाविक था। कहां का नाविक था? ये जो आप देख रहे हैं बार्थोलोम्यो डियाज के बारे में, इसके बारे में एक बात याद रखना हमेशा, यहां पे पुर्तगाल का नाविक, कहां का नाविक है? पुर्तगाल का नाविक। बात मत कीजिए, कहां का नाविक था? पुर्तगाल का ये नाविक था। चलिए अब ध्यान से सुनिए, अगला पॉइंट हम लिखने जा रहे हैं। इसमें अगला पॉइंट क्या लिखेंगे? रवाना किया बार्थोलोम्यो डियाज। ध्यान से सुनेगा, कौन भाई साहब? Bartholomew Dias, BLD. Bartholomew Dias अगस्त चौदह सौ सतासी ईस्वी में निकला और बार्थोलोम्यो डियाज अफ्रीका, अफ्रीका महाद्वीप के पश्चिम, ध्यान से सुनेगा, पश्चिम तटों के सहारे, के सहारे होते हुए, होते हुए नवंबर, कब का बात है? सॉरी मार्च, कब का बात है? होते हुए मार्च चौदह सौ अट्ठासी ईस्वी को अफ्रीका महाद्वीप, कहां का? अफ्रीका महाद्वीप के सबसे दक्षिणतम छोर, अफ्रीका महाद्वीप के सबसे दक्षिणतम बिंदु, बिंदु, दक्षिणतम बिंदु पर जाकर पहुंचा। ठीक है, और इस स्थान का नाम, इस स्थान का नाम क्या रखा? केप ऑफ स्ट्रोम। अरे क्या नाम रखा? तूफानी अंतरीप नाम दिया, तूफानी। और इस स्थान को का नाम, इस स्थान का नाम केप ऑफ स्टॉर्म, तूफानी अंतरीप रखा।
ठीक है, क्या नाम रखा? तूफानी बाबा नहीं है, एक बाबा चल रहा है मार्केट में, कौन सा बाबा? तूफानी। आजकल तो मार्केट में बाबा ही बाबा है, छू मंत्र छू मंत्र छू मंत्र छू, ठीक हो जाते हैं भाई साहब, क्या बताएं। खैर जो बोलेंगे विवाद हो जाएगा कुछ अगर बोल दिए तो। सुनिए, तो इस, इस स्थान का नाम क्या रख दिया इन्होंने? केप ऑफ स्टॉर्म रखा। और बात करेंगे, बात करेंगे इस तरह, यहां पे याद लिख देते हैं, इस तरह, इस तरह बार्थोलोमियो डियाज या इस तरह डियाज ने, डियाज ने अफ्रीका की खोज की। अरे किसकी खोज की? अफ्रीका की खोज की, खोज की। ठीक है, अब अगला लाइन हम ये लिखने जा रहे हैं कि बार्थोलोमियो डियाज, कौन भाई साहब? बार्थोलोमियो डियाज जब वापस लिस्बन पहुंचा, पहुंचा, ठीक है, कहां पहुंचा? लिस्बन पहुंचा, तो जॉन द्वितीय ने, द्वितीय ने आशा, सॉरी, तूफानी अंतरीप, तूफानी अंतरीप का नाम बदलकर केप ऑफ गुड होप, क्या बोलेगा? केप ऑफ गुड होप रखने का आदेश दिया, रखने का आदेश दिया। और यहां और इस, और इसी स्थान पर, और इसी स्थान पर जेसस, जेसस कहेंगे ना, जीसस, जीसस का प्रतीक या चिन्ह लगाने, यही हम लिख देते हैं यहां पे प्लस, ठीक है, जीसस का प्रतीक स्थित, जीसस का प्रतीक लगाने को कहा। ठीक है, ये बात क्या समझ में आया? और फिर इसके बाद अगला पॉइंट क्या आएगा हमारा कि इसलिए, ठीक है, अगला लाइन लिख देते हैं, इसलिए, इसलिए इस स्थान पे, इसलिए इस स्थान का नाम, का नाम केप ऑफ गुड होप हो गया। अरे क्या नाम हो गया? Cape of good hope.
हो गया और केप ऑफ गुड होप हो गया। बस इतना याद रखिएगा। इस केप ऑफ गुड होप, ये जो आप देख पाते हैं ना इस तरीके से, ये आपका देखिएगा, अब जैसे बना रहे हैं वैसे नोट्स में होना चाहिए सभी का, जो जो हम काम कर रहे हैं ऐसे होना चाहिए सभी का, ताकि आप लोग को अच्छे से याद हो पाए। हम चाहते हैं इतिहास में आप लोग बोर मत हो जाइए, ठीक है। बात कर रहे हैं, ये आपका लिस्बन मानते हैं, कौन सा स्थान हो गया? लिस्बन। लिस्बन क्या, कौन सा स्थान हो गया? लिस्बन। ये आपका हो गया अफ्रीका महाद्वीप। अरे कौन सा महाद्वीप? अफ्रीका महाद्वीप, ठीक है। ये आपका कौन सा हो गया? भारत। अरे क्या हुआ? भारत। ये आपका हो गया पश्चिमी तट, ये हो गया आपका पूर्वी तट, यस या नो। इसी स्थान पे कौन पहुंचेगा? बार्थोलोम्यू डियाज। इसका नाम हम पूरा लिख देते हैं केप ऑफ स्ट्रोम। क्या लिखेंगे? तूफानी बाबा, बाबा अंतरीप। फिर इसी को हम लिख सकते हैं केप ऑफ गुड होप। अरे हाँ या ना? गुड होप, ठीक है। इसी को आशा अंतरीप भी कहते हैं। क्या कहते हैं? आशा अंतरीप। यहां लिख देते हैं आशा अंतरीप, ठीक है। बात करेंगे, बताइए जल्दी से आप लोग कि यहां से कौन निकला है और कहां पहुंचा? अरे कहां, कब निकला था बार्थोलोम्यू डियाज? अरे बोलिए बोलिए, अगस्त 1480। यहां पे बार्थोलोम्यू डियाज कब पहुंच गया? अरे बोलिए, मार्च 1400। और यहां पे क्या सिंबल भी वर्तमान में है? पक्का सिंबल है? क्या चीज का सिंबल है? जीसस का। ये आपका जीसस का सिंबल है पूरे, ये जीसस। ये कौन है भाई साहब? बार्थोलोम्यू डियाज। अरे कौन है? यहां पे भी लिख सकते हैं हम, यहां पे बार्थोलोम्यू डियाज। कौन है ये? क्या ये फिगर देख के आप समझ पाएंगे एक बार में? नहीं समझ जाइएगा, ऐसा नोट्स बना लेते हैं।
देखिए नोट्स बनाने का तरीका समझा रहे हैं। ऐसा देखिए अब फिर आ गया माइंड में, अभी जिंदगी में नहीं भूल पाइएगा। परसों कहानी बताएं, रिवीजन करवा दिए, नोट्स एकदम पूरा हूबहू जो जो बोले वो लिख दिए फिगर के साथ। ये आपका हिंद महासागर है, ये आपका अटलांटिक महासागर है। कैसे भी क्वेश्चन है, ज्योग्राफी घुसा दे, कुछ कर दे, कैसे भी आप बना लीजिए। ये किसका कहानी अभी खत्म हुआ केवल? उस समय का राजा वहां का कौन था? यहीं पर एक नोट करके एक पॉइंट अगला होगा हमारा नोट, यहीं पे हम लिख देते हैं नोट। ये हम लिखेंगे हम किसके बारे में, तो क्रिस्टोफर कोलंबस। क्या नाम है? क्रिस्टोफर कोलंबस का एक नोट करके पॉइंट होगा इसका, इसका बीच में नहीं आएगा, नोट करके। पुर्तगाल चल रहा है इसलिए नोट करके यहां पॉइंट आएगा। बात करेंगे क्रिस्टोफर कोलंबस, कौन भाई साहब? क्रिस्टोफर कोलंबस, कोलंबस जो कि कहा जाता है स्पेन का भी नाविक था या इटली का, दोनों मॉबलिक करके लिख देते हैं। या स्पेन में रहता था, इटली का था, ये बात एकदम परफेक्ट है, ये जो हम बोल रहे हैं यही परफेक्ट है। इटली का नाविक <coughs> क्रिस्टोफर कोलंबस भी भारत की, भी भारत की, भारत की खोज के लिए, के लिए, ठीक है, लिस्बन से निकला था। कहां से निकला था? से निकला था, लेकिन, लेकिन ये पश्चिम जा पहुंचा, जा पहुंचा तथा इसे वेस्ट इंडीज कहा गया। अरे क्या कहा गया? इंडीज कहा गया, कहा गया, जिसे वर्तमान में वेस्ट इंडीज कहते हैं। और यह घटना चौदह सौ बिरानवे का था। और बात करेंगे इस तरह अमेरिका की खोज हो गई, की खोज हुई। किसकी खोज हो गई? अमेरिका की खोज हो गई। अमेरिका की खोज करने वाले कौन थे? Christopher Columbus. कब किए? चौदह सौ बिरानवे। बार्थोलोम्यू डियाज यहां पे कब पहुंचा? मार्च चौदह सौ अट्ठासी। निकला कब था? अगस्त चौदह सौ सतासी। कहां से निकला? लिस्बन से। पहुंचा कहां पे? दक्षिण अफ्रीका, अफ्रीका महाद्वीप का दक्षिण तट। नाम क्या रखा? Cape of storm. बाद में नाम क्या हुआ? Cape of good hope. उस समय का राजा का नाम जॉन द्वितीय। क्या नाम था राजा का नाम?
अब बताइए, आप भूल पाइएगा? अब अगर भूलिएगा तो मेरा गलती ना, ठीक है। मरिएगा भी जिस समय आपका डेड बॉडी ज्यादा होगा, Christopher Columbus, Christopher Columbus, Bartholomew Dias भाई साहब। चलिए ये हो गया पॉइंट। अब सुनिए आगे, अब हमारा कौन चलेगा? वास्को डिगामा। अरे कौन? तो वास्को डिगामा अब हमारा होगा। ध्यान से सुनिए, अब हमारे सामने एक व्यक्ति है जिसका नाम क्या हो गया? वास्को डिगामा। कौन सा डिगामा? डिग डिग डिगामा। बात करेंगे वास्को डिगामा, इसके बारे में पूरा कहानी सुनिए। अब कहानी तो सुना ही दिए, अब क्या करना है इसको लिख लेना, एक मिनट बात करेंगे। पहला पॉइंट याद रखिएगा, बात करेंगे जॉन द्वितीय के मृत्यु के बाद पुर्तगाल का नया शासक कौन आया था? मैनुअल प्रथम। सुनिएगा, वास्को डिगामा में पॉइंट आ रहा है, जॉन द्वितीय की मृत्यु के बाद, हाँ जी मर गया था चौदह सौ पंचानवे में। जॉन द्वितीय के मृत्यु के बाद पुर्तगाल का नया शासक, नया शासक मैनुअल प्रथम था। अरे कौन? मैनुअल प्रथम, जिसका शासनकाल चौदह सौ पंचानवे से पंद्रह सौ इक्कीस, ठीक है, का नया शासक मैनुअल प्रथम बना, ठीक है। और इस समय का राजकुमार, यानी कि इसका बेटा का नाम भी यहां पे आपको मेंशन करना है। इसका राजकुमार या राजकुमार प्रिंस यहां का कौन था? बोलिएगा हेनरी। कौन, क्या नाम है? हेनरी। हेनरी भाई साहब, इसी का उपाधि द नेविगेटर। अरे क्या नाम है? इसी का उपाधि है द नेविगेटर। हुआ ये कि वास्को डिगामा पुर्तगाली का नाविक, पुर्तगाल का नाविक है। कहां का नाविक है वास्को डिगामा? कहां का नाविक है? वास्को डिगामा पुर्तगाल का नाविक था, ठीक है। और बात करेंगे वास्को डिगामा कब निकले थे वहां से, बता सकते कोई भी? तो हम आपको बताए थे, ये आपके सामने रहा किनके बारे में? वास्को डिगामा। किनके बारे में? वास्को डिगामा के बारे में। ये भी नहीं है, एक मिनट रुक जाइए। आठ जुलाई कब निकले थे? आठ जुलाई चौदह सौ संतानवे। पहुंचे कब? नवंबर चौदह सौ संतानवे। चलिए कब निकलेंगे आप पहले लिखते हैं। बात करेंगे वास्को डिगामा को। वास्को डिगामा हम लिखेंगे शॉर्टकट में, पहले मुझसे पहले ये लिखते हैं। मैनुअल प्रथम ने, कौन भाई साहब?
मैनुअल प्रथम ने वास्को डी गामा, मैनुअल प्रथम ने क्या लिखे हैं? वास्को डी गामा को कितना जहाज दिया? चार जहाज। व चारों जहाज का यहां नाम लिख लेते हैं। कितना जहाज? चार। एक का नाम क्या था? साओ गैब्रियल। अरे क्या नाम है? गैब्रियल, ग्रेबियल। एक का नाम था साओ राफेल। अरे क्या नाम है? और एक का नाम है साओ, साओ, देखिए लिख लेंगे सर, बेरियो। एक का नाम क्या हो गया? साओ बेरियो। और एक क्या था? अज्ञात, यानी कि नाम था क्या? नहीं था। मैनुअल प्रथम ने वास्को डी गामा को चार जहाज तथा 170 नाविक नेवी, नाविक नेवी तथा कई संसाधन, तथा कई संसाधन देकर, देकर लिस्बन से, कहां से? लिस्बन से भारत की नवीन समुद्री मार्ग की खोज के लिए, नवीन समुद्री मार्ग की खोज के लिए, के लिए, खोज के लिए क्या किया? रवाना किया। हरी झंडी दिखा दी, भाई साहब जाओ हिला डालो, तुम्हारा जो उद्देश्य है वो क्या करो, हिला दो। पूरा मार्केट में चर्चा का विषय होना चाहिए। अरे भाइयों बहनों, मैंने महाराष्ट्र में सरकार बना लिया है, झारखंड में भले हार गए हैं, झारखंड में हार गया बीजेपी ना। चलिए, तो ये क्या हो गया? रवाना हो गया। कौन रवाना हुआ? अरे कौन? अब देखिए यहीं पे लिख लेते 8 जुलाई। कितना जुलाई? वन फोर वन फोर, इसी समय न रवाना हुआ। कौन रवाना हुआ? वास्को डी गामा 8 जुलाई चौदह सौ संतानवे ईस्वी को मैनुअल प्रथम के द्वारा दिया गया 4 जहाज और 170 नाविक और कई संसाधन को लेकर पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन से भारत की नवीन समुद्री मार्ग की खोज के लिए क्या हुआ? हरा झंडी। बात करेंगे इसके बाद यही हुआ नवंबर 1497 को, ठीक है, Vasco da Gama, Vasco da Gama Cape of Good Hope, क्या नाम है, पहुंच गया, पहुंच गया। कि ये कब का बात है? नवंबर चौदह सौ संतानवे ईस्वी को वास्को डी गामा कहां पहुंच गया? अरे कहां पहुंचा? <clears throat> फिर बात करेंगे मार्च 1498 को कालिंदी, बात करेंगे पश्चिमी, सॉरी एक मिनट, अफ्रीका महाद्वीप के पूर्वी तट पर स्थित कालिंदी, कहां पे? कालिंदी की मलिंदी है, कालिंदी की मलिंदी स्थित मलिंदी, ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप के पूर्वी तट पर स्थित मलिंदी में वास्को डिगामा की मुलाकात। वीडीजी का मतलब क्या हो गया? वास्को डिगामा की मुलाकात, मुलाकात गुजराती व्यापारी ऑब्लिक अरबी व्यापारी, क्या नाम है बोलिए? अब्दुल, अरे क्या हो रहा है ये, क्या नाम है? अब्दुल इब्न मजीदी, क्या नाम है? मार्च चौदह सौ अंठानवे को अफ्रीका महाद्वीप के पूर्वी तट पर स्थित मलिंदी में वास्को दा गामा की मुलाकात गुजराती या अरबी व्यापारी इब्न, ए, अब्दुल इब्न मजीदी से हुई और इसने वास्को डी गामा को भारत तक ले जाने में मदद की। अरे क्या की मदद किया? कौन किया? अब्दुल इब्न मजीदी। एक पॉइंट यहां पे नोट में याद रखना है अब्दुल, अब्दुल इब्न मजीदी के बारे में कि अब्दुल इब्न मजीदी एक व्यापारी के साथ साथ, कौन व्हाट्सएप पे मैसेज भेज रहे हैं जी? हाँ कौन भेज रहे हैं? टिक किया खटाक आप भेज रहे हैं, कोई तो व्हाट्सएप चलाया है क्लास में।
आ, आया ना कान तक, अच्छा ठीक है, आ गया ना कान तक। सोचिए हमको वो आवाज आ गया तो आपका कैसे आवाज आ जाता होगा। हम भले पढ़ा रहे इधर, ठीक है, हमको बकलोल नहीं समझिए। अब जो कर रहे हैं, जो क्रियाकलाप करते हैं, हम इधर घूमते हैं, सब दिख जाता है। हम बोले ना, मेरा पूरा ध्यान क्लास पे रहता है। अब्दुल इब्न मजीदी एक क्या थे? व्यापारी के साथ साथ मानचित्र विशेषज्ञ, मानचित्र विशेषज्ञ व लेखक थे। फिर बात कर रहे हैं, अरे काहे बात कर रहे हैं भाई साहब। तो ये किनके बारे में अभी थोड़ा सा बात हो गया, अब्दुल इब्न मजीदी के बारे में। किसके बारे में? ये किसको सहायता करेगा? वास्को डी गामा को। अरे हाँ या ना, आगे चले, अरे चले, चलिए अब आगे, आगे हमारा पॉइंट होगा 20 मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी को अब्दुल इब्न, बात मत कीजिए प्लीज, हम बता देते हैं, हम सच बता देते हैं, हम ईमानदारी से कह देते हैं, बात मत कीजिए, अन्य तो सही में बताते हैं, हम बहुत बड़ा कदम हम उठा लेंगे। क्या कदम उठा सकते हैं? हम पूरा बैच को ऑनलाइन पढ़ा देंगे, फिर ऑफलाइन छोड़ के, सच बताते हैं, घर पे जाएंगे लगा देंगे, आराम से हम पढ़ाएंगे ऑनलाइन। हम बता रहे हैं, हमको डिस्टर्बेंस नहीं चाहिए पढ़ाने के दौरान। हम आपसे ज्यादा हम क्लास में जागरूक रहते हैं इस सब चीजों को लेकर, ताकि आप बात नहीं कीजिए, ठीक है। नाच नाच के इधर से इधर नाचते रहते हैं, नहीं नाचते हैं, कभी इधर नाचते हैं तो कभी कल जहाजे के बारे में परसों बता देते, ऐसे ऐसे जहाज हो रहा था, नहीं बोल रहे थे, तब क्या नाचने लगे, खेसारी लाल की तरह डांस करने लगे आप। गजब बात कर रहे हैं आप लोग। हम पढ़ने आए, पढ़िए ना। हम फिर देखिए, हम सब चीज है, अब बोलिए सर आज पढ़ने का मन नहीं, बात कीजिए, थोड़ा सा मजा आएगा, थोड़ा गानों सा सुना देंगे, क्या दिक्कत है। एगो बैच ले आएंगे, बात करने वाला बैच, फाउंडेशन बैच। पढ़ने आए पढ़िए, अन्य तो अगल बगल डिस्टर्ब जो करते हैं उसको हटाइए, तो एक के कारण सब परेशान हो जाएगा, हम बता दिए, ये पक्का है। 20 मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी को अब्दुल इब्न मजीदी ने, मजीदी क्या लिखने वाले बताइए तो, की सहायता से, ऐसे डिस्टर्ब मत कीजिए, नहीं तो हम पढ़ाने का तरीका थोड़ा बदल देंगे, ऐसे तो नहीं करेंगे, तब बदलेंगे कुछ नहीं, बस हम कहानी बताएंगे, बोलेंगे ठीक है अब लिखिए, मुंह से लिखा देंगे नोट्स, कुछ वो कर देंगे। फिर इससे आपका कितना कॉन्सेंट्रेट, ये सही तरीका नहीं है क्या? नहीं है। आप बताइए तो ये भूल पाइएगा कभी भी ये चीज, समझिए बात को, आप नहीं समझिएगा हम दूसरा भी आपसे ज्यादा एक्सपीरियंस है इस क्षेत्र में हमको।
एक आध साल से हम नहीं पढ़ा रहे हैं, मेरा पांच साल होने वाला अब है पढ़ाने के मामले में बोल रहे हैं, ठीक है ना। तो हमको हर अनुभव है इस क्षेत्र में, कौन कहां तक सोच सकता, कितना सोच सकता, क्या कर सकता और क्या पढ़ने का तरीका और क्या पढ़ाने का तरीका, हमको सब सब ट्राई कर लिए, हमको इससे बेस्ट कुछ नहीं लगता। और नहीं तो अब हम कुछ बोलेंगे नहीं। मजीदी की सहायता से वास्को डिगामा कहां पे पहुंचा? भारत में भी कौन सा बंदरगाह? कप कडाबू, बोलिएगा वास्को डिगामा कप कडाबू, कप्पर, कौन सा? कप्पर बंदरगाह, वर्तमान नाम है कप्पर, यस या नो? बंदरगाह कालीकट केरल ऑब्लिक मालाबार। देखिए सब चीज लिख दी है तट। तो 20 मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी को अब्दुल इब्न मजीदी की सहायता से वास्को डिगामा कप कटाबू बंदरगाह कालीकट केरल मालाबार तट पर पहुंचा। पहुंचा जहां स्थानीय शासक ने, जहां जहां स्थानीय शासक जमोरिन ने, कौन भाई साहब? वास्को डिगामा का, अरे क्या किया, आइए पधारिए, तो भारत में आपका क्या है, स्वागत किया, पूरा माला वाला पहना है वास्को डिगामा, वाह मैं दोस्त, my friend, how are you, कैसे हो भाई, ठीक है, पूरा स्वागत हुआ किसका? अरे लाओ सर के लिए बियर वियर लाओ भाई, विस्की रम लाओ, पिलाओ, अपना देसी माल पिलाओ, महुआ पिलाओ, किसको? <laughs> वास्को डिगामा को। तो स्वागत कर दिया गया किसका? वास्को डिगामा का। अरे हाँ या ना? अब आगे क्या होगा? वास्को डिगामा ने, वास्को डिगामा ने जमोरिन को कई उपहार दिए, ठीक है, वाह, व्यापार करने की क्या मांगी? अनुमति मांगी। लेकिन, लेकिन अरबी व्यापारियों का, अरबी व्यापारियों का, व्यापारियों का व्यापार पर, भारतीय व्यापार पर, भारतीय व्यापार पर अधिकार होने के कारण, अधिकार होने के कारण, ठीक है, वास्को डिगामा का भारत में क्या किया गया? विरोध किया गया। बोला नहीं, हम वास्को डिगामा को या पुर्तगाल को हम भारत में व्यापार नहीं करने देंगे, चाहे इसके लिए कुछ हो जाए, चाहे इसके लिए क्या हो जाए, कुछ हो जाए। ठीक है, बात करेंगे, विरोध किया। फिर लेकिन कुछ तो लेके गया ये भारत, आया तो खाली हाथ तो नहीं गया। लेकिन तब भी वास्को डिगामा, कौन भाई साहब? वास्को डिगामा अपने चार जहाजों में भारतीय मसाले को लेकर क्या हुआ, अगस्त उन्नीस सौ अंठानवे को लिस्बन के लिए क्या हुआ, रवाना हो गया। ठीक है, भारत में क्या किया गया, विरोध किया गया। बात करेंगे अगस्त चौदह सौ अंठानवे ईस्वी को वास्को डिगामा का, वास्को डिगामा, एक मिनट, वास्को डिगामा का भारत में, क्योंकि सैनिक लेके नहीं आया था उस समय, लड़ाई के उद्देश्य से नहीं आया था, हथियार लेके नहीं आए थे, इसलिए वास्को डिगामा का भारत में विरोध होने के कारण, होने के कारण मात्र तीन महीने रुकने के बाद, तीन माह रुकने के बाद अगस्त, कब का बात है, अगस्त चौदह सौ अंठानवे ईस्वी को भारत से पुर्तगाल, पुर्तगाल की ओर रवाना हुआ। लेकिन अपने चारों जहाजों पर, लेकिन अपने चारों जहाजों पर, लेकिन इसने, एक मिनट, लेकिन इसने, इसने अपने चारों जहाजों पर, लेकिन इसने अपने चारों जहाजों पर, जहाजों पर भारतीय मसाला, मसाला को, मसाला को को लिया था, ठीक है। लेकिन इसने अपने चारों जहाजों पर भारतीय मसाला को क्या बोल सकते, लोड किया था मतलब, लेकिन इसने अपने चारों जहाजों पर भारतीय मसाला को भर लिया था, भर लिया था, भर लिया था, ठीक है। निकला कब था भाई साहब? अगस्त चौदह सौ अंठानवे। कब निकले थे? अगस्त। भारत से निकले अगस्त अंठानवे में। बात करेंगे भारतीय मानसून की, भारतीय मानसून के कारण, सीधा लिख देते के कारण, आप समझ जाइएगा अपना, भारतीय मानसून के कारण इनकी दो जहाज अरब सागर में, अरब सागर में डूब गया, डूब गया और अंततः, अंततः वास्को डिगामा, डिगामा चौदह सौ निन्यानवे ईस्वी को लिस्बन जा पहुंचा, जा पहुंचा। और इंपॉर्टेंट लाइन, इस तरह, इस तरह वास्को डिगामा ने, डिगामा पहले यूरोपीय व्यक्ति थे जिन्होंने, जिन्होंने यूरोप से भारत तक नवीन समुद्री मार्ग की, नवीन समुद्री मार्ग की, अरे क्या की, कौन खुश हो गया होगा? वास्को डी गामा। कौन खुश हो गया? वास्को डी गामा। क्या आप लोग भी खुश नहीं हुए? अब सही तरीका है ना, पहले समझाएं पूरा फिर हम लिखें। अब हम थोड़ा सा एक बार मैप बना देते हैं, वो चीज आपको भी बनाना है, ऐसा नहीं कि हम मेहनत करें और नहीं तो बोलिए हमको कोई दिक्कत नहीं है, हमको बोल दीजिएगा कोई दिक्कत नहीं है तो फिर हम वो भी कर देंगे, ठीक है। अरे भाई साहब ठीक तो बना रहे थे हम, क्यों फिर इरेज किए? ये आपका हो गया अफ्रीका महाद्वीप, अरे हाँ या ना, ये अरब महाद्वीप हो गया, फिर ये हमारा हो गया भारत, ठीक है। अरे भाई देखिए अभी आपको पूरा ये मानते लिस्बन है। अरे क्या हो गया आप बताइए तो, क्या है ये, किसकी राजधानी, कौन सा? केप ऑफ, अरे बोलिए केप ऑफ, केप ऑफ, ये आपका क्या है? इंडिया। अरे क्या है, क्या हो जाएगा? एक मिनट रुक जाइए, एक मिनट, क्योंकि हमको भारत का काम है इसलिए थोड़ा, अरे भाई साहब क्यों इतना गड़बड़ हो रहा, बहुत दिन से ज्योग्राफी नहीं पढ़ा है ना, इसलिए थोड़ा सा दिक्कत होता है। चलिए ये हो गया आपका क्या, इंडिया। ये कौन सा द्वीप हो गया? अफ्रीका महाद्वीप। अरे कौन सा द्वीप? महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप। अरे कौन सा? ये जो हमारा इलाका देख रहे हैं ये कौन सा सागर है? अरब सागर। अरे कौन सा सागर? ये आपका हो गया अरब सागर। अरब सागर कौन सा सागर? अरब सागर। ये स्थान जो देख पा रहे हैं ना, ये, ये मलिंदी। अरे क्या नाम हो गया? मलिंदी। ये स्थान जो देख पा रहे हैं ये मालाबार तट है। अरे कौन सा तट? मालाबार तट। मालाबार तट किस राज्य में है? केरल। अरे किस राज्य में? और इसी तट के पास एक स्थान पड़ेगा, ये छोटा सा स्थान है जिसका नाम क्या हो गया? कप कडाबू। अरे क्या नाम है? ये पुराना नाम है, हाँ या ना? कप कडाबू बंदरगाह। वर्तमान नाम क्या नाम है? कप्पर। ठीक है, वर्तमान नाम क्या है? कप्पर। यहां से आप बताइए जल्दी से, इस स्थान से कौन निकलने वाला है? वास्को डिगामा। अरे वास्को कौन निकला? कितना जहाज? वास्को डिगामा। भाई साहब कब निकलेंगे बोलिए? 8 जुलाई चौदह सौ संतानवे। यहां क्या हुआ? यहां कब पहुंचा है? नवंबर चौदह सौ, नवंबर चौदह सौ संतानवे, जल्दी पहुंच गया। फिर यहां से इस तरीके से कहां पहुंचा? मलिंदी। अरे कहां, कहां पहुंच गया? मलिंदी में किससे मिला? अब्दुल, अरे अब्दुल इब्न, अब्दुल इब्न, अब्दुल इब्न मजीदी डायरेक्ट इसको कहां लेके चला गया? कप कडाबू। कितना दिन में? 30 दिन। कितना दिन? यहां पे कब पहुंचा था? मार्च। अरे कब? चौदह सौ अंठानवे। यहां कब पहुंचा? 20 मई। अरे भाई साहब कब पहुंचा? चौदह सौ क्या आप समझ आया? ये अगर बना दीजिएगा, क्या नहीं भूल पाइएगा कभी? पूरा एनिमेशन है, हमको जानते हैं, हम इसलिए इतिहास को नहीं भूले हैं ना, सबसे बड़ा कारण है यही, हम मैप का सहारा लिया। आप जितना चीज याद कीजिएगा ना, हम सब मैप पे याद कर लेंगे। पूरा यूरोपीय कंपनी का आगमन हम बताते हैं, या पुर्तगाल को हम बताते हैं मैप पे, हम पूरा एक पूरा ही मैप बना देंगे ना, पुर्तगाल खत्म हो जाएगा। ये पुर्तगाल हम एक मैप बना देंगे, हम पुर्तगाल को खत्म कर सकते हैं। लेकिन कब? जब आपको एक एक वर्ड पे कंट्रोल होगा। हम केवल बना देंगे मलिंदी तो समझ में आ जाना चाहिए मलिंदी में कौन मिला है, वास्को डी गामा। किससे मिला? अब्दुल इब्न मजीदी। अरे हाँ या ना? अब बस इतना ही लिखना है। अब बगल में लिख सकते हैं अरबी व्यापारी, ये आप लोग एक्स्ट्रा काम कर सकते हैं। अरे हाँ या ना? अब इसका रिटर्निंग लेते हैं हम, इसका जो है, एक मिनट रुक जाइए, इसका हम रिटर्निंग लेते हैं। किसका रिटर्न करते हैं? Vasco da Gama. Vasco da Gama को आप लोग तीन चार पेन रखा कीजिए। वास्को डी गामा रिटर्न, यहां से रिटर्न होने वाला, वहीं से इस तरीके से समझ में आ जाएगा ना क्या हो रहा है। अरे हाँ या ना? इस तरीके से वास्को डी गामा कहां पहुंच गया? लिस्बन। अब इस तरीके से आपको सिंबल जाने का बना देना है, ठीक है। अरे हाँ या ना? कब पहुंचा यहां पे? चौदह सौ निन्यानवे। अरे कब, कब निकला यहां से? अगस्त। अरे कब निकला? चौदह सौ अंठानवे। चौदह सौ कितना जहाज डूब, डूब गया? दो। दो जहाज क्या हो गया? डूब गया। यहां पे लिख दीजिएगा दो जहाज डूब गए, बस। कितना जहाज लेके आया था? चार। यहां से क्या ले, कितना जहाज? चार। चार जहाज, ये येलो वाला चार जहाज हो गया। और एक सौ सत्तर लोग, बहुत लोग मारे गए जो डूब गए थे। और इस तरीके से जा रहा है। कौन जा रहा है? क्या ये समझ आया पूरा मैप? पूरा पूरा इतिहास थोड़ा अच्छा लगा, अब हल्का लग गया होगा ये चीज देख के, नहीं लगा हल्का? ऐसे ही पढ़ना चाहिए, ठीक है, ऐसे ही आपको पढ़ना ही चाहिए। बस इस तरीके से अगर जो पढ़ लिया ना, दोबारा तिबारा पुर्तगाल में आपको जरूरत है ही नहीं। दोबारा पुर्तगाल को आपको देखने का आवश्यकता नहीं। देखने का भी होगा ना दो मिनट बस देखिएगा, इसको देख लीजिएगा ना, बस खत्म हो गया कहानी। आइए इसको देख लीजिएगा, आपका कहानी खत्म हो जाएगा। इसलिए आपको बोलते हैं, अब आपसे पूछते हैं इसको देख के, वास्को डी गामा कब निकला? आठ जुलाई चौदह सौ संतानवे। कहां से निकला? कितना जहाज? चार। कितना लोग?
कब पहुंचा केप ऑफ गुड होप? नवंबर चौदह सौ संतानवे। मलिंदी कब पहुंचा? मार्च चौदह सौ अंठानवे। किससे मिला? इसको कितना दिन में लेके आया? तीस दिन। कौन सा बंदरगाह? कप कडाबू। कौन सा तट है? मालाबार। कहां पे है? केरल। वर्तमान नाम कप्पर। कब पहुंचा? बीस मई चौदह सौ अंठानवे। जी बीस मई। कौन स्वागत किया? अरे स्वागत कौन किया? कौन किया? फिर वापस कब लौटा? अगस्त चौदह सौ अंठानवे। इसको लौटने में, लौटने में कितना दिन लगा? बस इतना में, इतना में ही कितना दिन? अरे कितना, कितना दिन? एक सौ तीस। कितना दिन? एक सौ तीस। कितना दिन? एक सौ तीस दिन। ठीक है, कब पहुंच गए वापस और कितना लाभ कमाया? साठ गुना। इस तरह भारत की नवीन समुद्री मार्ग की खोज कौन किया? बोलो जय हो। आज का कथा, आज का अध्याय यहीं पे समाप्त। क्या अब कल जब पढ़ेंगे, सुनिए फिर, कल फिर कहानी, कल फिर क्या करेंगे? कहानी। अब फिर ऐसे कर लेंगे, मार्केट बन जाएगा, मार्केट ऐसा मार्केट बना देंगे पुर्तगाल इतिहास का ना माहौल बनने लगेगा। अब क्वेश्चन कुछ भी हो आप रगड़ दीजिएगा पकड़ के। अरे हाँ है ना। अब कोई बोल रही थी आज विशेषण मत लिखाइए, क्या लिखाना उचित था ना हमको? ये सही था ना कि आप लोग लिख लेते अपने मन से? ये कब होगा? अपने मन से कब होगा? होगा, होगा कब? जब धीरे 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 चीजों को आपको बताने लगेंगे तो एक दिन दे देंगे, जाओ लिख के आओ, देखेंगे, चेक करेंगे, समझे? लेकिन देते ना लिख के आओ, भाई साहब खतरनाक माहौल बना देते आप लोग। फिर मन ही ना करता कॉपी चेक करने का, फिर आ जाते वापस अपना औकात पे। हम ये चीज देखे हैं। चलिए मिलते हैं कल के क्लास में। Tata bye bye, take care.